ऑडियो सिक्स, पुस्तकालय, सच्चे देवालय। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। इस प्रकार संपर्क करें। पहले लोगों की मनोभूमि भांपकर आरंभ उसकी रुचि जगाने से करना चाहिए। झोला पुस्तकालय का क्षेत्र आरंभ यहीं से होता है। उसके द्वारा लोगों में जीवन निर्माणकारी साहित्य के प्रति रुचि जागृत करने और वैसा साहित्य उपलब्ध कराने का उद्देश्य ही प्रमुख रहता है। एक तो लोग अच्छा साहित्य खरीदने में पैसा नहीं भी लगाना चाहते हैं, दूसरे बहुतों की वैसी स्थिति भी नहीं होती। झोला पुस्तकालय से इन दोनों ही कठिनाइयों को दूर किया जा सकता है। अरुचि और अनिच्छा को हटाना तथा रुचि और आकांक्षा जागृत करना ही एक कार्य रह जाता है, जिसे यदि पूरा किया जा सके तो समझना चाहिए कि आधी मंजिल पार कर ली गई। इसके लिए अपने संपर्क के उन पढ़े लिखे व्यक्तियों को पहले टटोलना चाहिए, जिनमें विचारशीलता के थोड़े भी बीजांकुर हों, जो रोटी कपड़े से बाहर की बात भी कभी सोचते और कहते सुनते पाए जाते हों। ऐसे लोगों से इस दिशा में कुछ आशा की जा सकती है। उनका नाम नोट कर उनकी प्रकृति, आवश्यकता, उलझन और रुचि को देखकर तदनुरूप साहित्य देना आरंभ करना चाहिए। ज्योतिषी, हाथ देखने वाले, पंडे, ठग आदि लोग दूसरों की मनोभूमि भांपने में प्रवीण होते हैं। अपनी पकड़ भी वैसी ही होनी चाहिए। जिनसे संपर्क किया जा रहा है, उनके स्तरानुकूल अपने पास क्या साहित्य है, इसकी जानकारी स्वयं को भी होनी चाहिए। इसके लिए अपने पास की सभी पुस्तकें मनोयोग पूर्वक स्वयं पढ़ ली गई हों तो संपर्क करते समय यह आसानी से निश्चित किया जा सकता है कि सामने वाले को कौन सा साहित्य दिया जाना चाहिए। यदि इतना कर लिया गया और जिनसे संपर्क किया जा रहा है, उनमें रुचि तथा आकांक्षा जागृत करने के लिए लगन व उत्साह पूर्वक लग जाया जाए तो फिर कठिनाई जरा भी नहीं रहती। चाय और बड़ी वालों ने जनता में रुचि जगाने और उनका अभ्यस्त बनाने में कमाल किया है। अब से पचास वर्ष पहले लोग इन्हें जानते तक न थे। जो जानते थे, वे इस्तेमाल करते हुए डरते और तरह तरह की आशंकाएँ किया करते थे। उन्हीं लोगों को प्रचारकों ने इन चीज़ों का इस तरह आदी बना दिया कि अब उनका गुजारा नहीं चलता। चाय वालों ने घर घर जाकर मुफ़्त चाय पिलाई और उसका भरपूर गुणगान किया। चाय पियो, बहुत दिन जियो, गर्मी में गर्म चाय ठंडक पहुंचाती है आदि नारे भले ही झूठे हों, किंतु उन्होंने इन नारों को लोगों के गले उतार दिया और अपनी चीज़ों का पूरी तरह प्रचलन करने में सफलता प्राप्त कर ली। नवनिर्माण की उत्कृष्ट विचारधारा को जनमानस में प्रतिस्थापित करने के लिए हम चाय वालों से बहुत कुछ सीख सकते हैं।
जो पुस्तक पढ़ने को देनी हो उसका भरपूर गुणगान करना चाहिए और उस व्यक्ति को इस मानसिक स्थिति में घसीट लाना चाहिए कि उसकी उत्सुकता और बढ़ जाए, चाहे इसके लिए पुस्तक एक दिन बाद दी जाए। तत्काल पुस्तक हाथ में थमा देने से उसका आकर्षण कम हो सकता है। इसलिए जहाँ आवश्यक हो वहाँ यह मनोवैज्ञानिक प्रयोग भी करना चाहिए कि पहले दिन इतना किया जाए कि व्यक्ति की आवश्यकता समझकर उसके अनुरूप एक बहुत ही अच्छी पुस्तक अपने पास होने की बात कही जाए और पूछा जाए कि यदि उसे पढ़ने का इच्छुक हो तो कल उपलब्ध कराई जाए। दूसरे दिन जब वह पुस्तक दी जाए तो उस संबंध में थोड़ी चर्चा एवं प्रशंसा फिर कर दी जाए। किसी को उसे पढ़ने से प्रेरणा मिली हो या लाभ हुआ हो तो उसकी चर्चा विस्तार पूर्वक अवश्य ही कर देनी चाहिए। रुचि बढ़ाने का यह अच्छा खासा उपाय है। कार्य क्षेत्र का चुनाव। बहुत से शिक्षित लोग अपने नगर में हो सकते हैं। उनसे सज्जनतापूर्ण संपर्क बनाया जा सकता है और यदि पहले सत साहित्य पढ़ने में रुचि न रही हो तो उसे भी जगाया जा सकता है। बहुत लोगों के पास ढेरों अवकाश रहता है। समय काटने के लिए वे गपशप, मटर गश्ती या और कुछ ताश चौपड़ का शुगल ढूंढते रहते हैं। ऐसे लोगों को कोई बुद्धिमान व्यक्ति धीरे धीरे पढ़ने का व्यसन लगा सकता है। जब रस आने लगता है तो वह स्वाध्याय किसी भी जोरदार व्यसन से अधिक मज़ेदार लगने लगता है। कुछ घरों में पढ़ी लिखी लड़कियाँ, स्त्रियाँ होती हैं। उनके पास समय भी होता है और रुचि भी, पर घर वाले उन्हें इस तरह की सुविधा नहीं देते, फलस्वरूप वे अधिक प्रकाश प्राप्त कर सकने में असमर्थ ही रहती हैं। स्मरण रखा जाना चाहिए, नारी भावी संसार की, नए समाज की निर्मात्री है। उसके मानसिक स्तर के अनुभव लेकर ही बालक जन्मते हैं और वैसे ही नागरिक बनते हैं। इसलिए नारी पर ध्यान दिया जाना और भी आवश्यक है। घरों में, परिवारों में, दफ्तरों में, कारखानों और स्कूलों में ऐसी महिलाएँ तलाश की जा सकती हैं जो पढ़ने में रुचि ले सकें। अध्यापिकाएँ और छात्राएँ स्थानीय विद्यालयों से मिल सकती हैं। इन तक प्रेरक सत साहित्य पहुंचाना चाहिए। यदि कोई महिला इस कार्य को हाथ में ले तो वह आसानी से घरों में जा सकती है और संपर्क बना सकती है। तरुण वर्ग का भी विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। वृद्ध व्यक्ति एक खास किस्म के दकियानूस हो जाते हैं। उन्हें अपने पुराने लोगों की तरह हर पुरानी बात ही अच्छी लगती है। हर नवयुवक को बेवकूफ़ समझने की तरह हर नए विचार को भी वे अनुपयुक्त मानते हैं। यों वृद्ध पुरुषों और अधेड़ों में भी कुछ समझदार व्यक्ति होते हैं। उन्हें भी युग साहित्य से अवगत कराया जाए, किंतु नई पीढ़ी में नव निर्माण की विचारधारा पहुँचाने से एक अच्छा कार्यक्षेत्र बन सकता है। नई पीढ़ी में उच्छृंखलता भले हो, किंतु उनमें धूर्तता नहीं है और वह उच्छृंखलता भी इसलिए है कि उन्हें स्वाभाविक उत्साह को सृजन की ओर मोड़ने के लिए उपयुक्त दिशा नहीं मिल पाती।
नवयुवकों, छात्रों के साथ साथ अध्यापकों को भी अपने कार्यक्षेत्र में शामिल करने को प्राथमिकता दी जा सकती है। एक तो अध्यापकों की जीविका सात्विक होती है, दूसरे अध्ययन का कार्य करने के कारण उनमें दूसरों की अपेक्षा ज़रूरी विचारशीलता भी आ जाती है। अध्यापकों और छात्रों का वर्ग एक ऐसा वर्ग है जिसमें यदि मानवीय आदर्शों का प्रकाश बुद्धि संगत ढंग से पहुँचाया जाए तो उसे वहाँ तिरस्कृत या अस्वीकृत नहीं किया जाएगा। अपने झोला पुस्तकालयों से इस वर्ग को अछूता नहीं रहने देना चाहिए। देहाती क्षेत्रों में भी हर गाँव में अध्यापक होते हैं, कस्बों में हाई स्कूल होते हैं, प्राइमरी स्कूलों में तो नहीं, किंतु हाई स्कूलों में अधिकांश किशोर और युवा होते हैं। बड़े कस्बों में इस प्रकार के छात्रों और अध्यापकों की संख्या मिलकर हज़ारों नहीं तो सैकड़ों में ज़रूर होती है। शहरों में तो निश्चित ही वे हज़ारों की संख्या में होते हैं। इस वर्ग से संपर्क बनाकर झोला पुस्तकालयों द्वारा जीवन निर्माण का साहित्य पढ़ने के लिए देने और वापस लेने का क्रम आसानी से चलाया जा सकता है। यह शिकायत भी पैदा होती है कि लोग ऐसी पुस्तकें नहीं लेते अथवा पढ़ने में रुचि नहीं दर्शाते अथवा वापस करने में परेशान करते हैं, दोबारा लेने में उपेक्षा करते हैं, झोला पुस्तकालय की हँसी उड़ाते हैं, उसे चलाने वाले को सनकी या किसी संस्था का नौकर बताते हैं। ये कठिनाइयाँ उन लोगों के बीच पैदा होना स्वाभाविक है जिन्हें विचार शक्ति का कोई मूल्य अथवा महत्व मालूम नहीं, जिन्होंने विचार तत्व की गरिमा को कभी सुना या समझा नहीं। उनसे इस तरह की उपेक्षा मिलती है तो इससे निराश होने की आवश्यकता नहीं है। यदि कोई हीरे को कांच का टुकड़ा समझकर तिरस्कार पूर्वक फेंक दे तो उसे दोष देना व्यर्थ है। हीरे का मूल्य उसे समझाया बताया किसने? अतः इस तरह लोगों से उपेक्षा तिरस्कार मिलने पर निराश होने की आवश्यकता नहीं है। उत्साहपूर्वक आगे आएँ। लोगों से उपेक्षा और तिरस्कार मिलने पर भी विचार शक्ति का महत्व समझाने के लिए, लोगों को विचार तत्व की गरिमा बताने के लिए प्रबुद्ध व्यक्ति को उत्साहपूर्वक आगे आना चाहिए। कोई दीन दरिद्र झोली लेकर भिक्षा मांगने भी जाते हैं, पर उनका झोला उससे भिन्न है। यह अमृत बांटने का, प्रकाश बांटने का, कल्याण बांटने का अभियान है। यह असीम दान और अनुपम पुण्य परमार्थ है। आत्मा की भूख, अंतःकरण की प्यास बुझाकर हम उतना पुण्य संचय कर सकते हैं जितना नगर भोज या राज्य भोज की व्यवस्था करने, करोड़ मन अन्नदान और लाख मन वस्त्रदान करने पर भी संभव नहीं। शरीर की सेवा सहायता भौतिक रूप से करना भी उत्तम है, पर किसी की आस्था को जन्म देना, किसी के अंतःकरण में प्रकाश उत्पन्न कर देना इतनी बड़ी सेवा सहायता है कि उसकी तुलना में अन्य कोई सहायता नहीं ठहरती। झोला पुस्तकालय इसी पुण्य को अर्जित करने का सर्वश्रेष्ठ साधन है।